बच्चे को जल्दी बैठने के लिए क्या क्या करना चाहिए, आज मैं इसी टॉपिक को क्लियर करने वाली हूँ। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कोई भी जानकारी आपसे स्किप ना हो। सबसे पहले तो ये बात कि बच्चा 6 मंथ का हो गया, 7 मंथ का हो गया, 8 मंथ का हो गया और उसने अभी तक बैठना नहीं शुरू किया। तो जब बच्चा बैठना नहीं शुरू करता है टाइम से तब आपको टेंशन होती है, लेकिन आपको हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि आप शुरू से ही बच्चे के हर चीज़ पे ध्यान दें ताकि बच्चे किसी भी चीज़ में लेट ना हो। बहुत से लोग परेशान हो जाते हैं कि मेरा बेबी अभी नहीं बैठना शुरू कर रहा तो उसके क्या क्या कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहले ये कारण हो सकता है कि आपके बच्चे की गर्दन ना मजबूत हो और आपके बच्चे की जो पीठ है वो ना मजबूत हो। उसकी ये वजह हो सकती है कि आपने अपने बच्चे को सही से टमी टाइम ना दिया हो, क्योंकि जब आप अपने बच्चे को टमी टाइम देंगे, अगर आपका बच्चा अभी भी बैठना नहीं शुरू करा तो आप अभी भी उसको टमी टाइम दीजिए, क्योंकि ऐसा करने से जब बच्चा पेट के बल लेटा होता है फिर वो अपने सर को उठाने की कोशिश करता है, अपनी गर्दन को, तो इस तरह से बार बार वो सर को उठाने की कोशिश करेगा तो इस तरह से उसकी गर्दन मजबूत होगी और उसकी पीठ पे भी, उसका रीढ़ वाली हड्डी पे भी इसका असर पड़ता है। वो एक एक्सरसाइज की तरह होगा जिससे आपके बच्चे की गर्दन जल्दी रुकने लगेगी और जितनी जल्दी बच्चे की गर्दन रुकती है उतनी ही जल्दी बच्चा बैठना सीख जाता है। और दूसरी बात कि आपने अपने बच्चे की गर्दन की और पीठ की मसाज सही से ना की हो। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने बेबी की नेक की और बैकबोन की मालिश किस तरह से करें कि जिससे वो जल्दी से जल्दी मजबूत हो जाए। अगर आपका बेबी 6 मंथ से छोटा है तो भी मैं उस तरह से बताऊंगी कि आप मालिश किस तरह करें, और अगर आपका बेबी 6 मंथ से ऊपर का है, वो बैठना धीरे धीरे सीख रहा है तो आपको किस तरह से मालिश करनी है, मैं आज वो भी आपको बताऊंगी। आपका बेबी 6 महीने से छोटा है तो आपको अपने बेबी को इस तरह से लिटा लेना है। फेस उसका इस तरह से होना चाहिए ताकि उसकी नोज बंद ना होने पाए, उसको सांस लेने में कोई परेशानी ना हो। आपको यहाँ पे एक कपड़ा भी लगा लेना है जिससे वो जहाँ सॉफ्ट रहे और बेबी का सर वहाँ पे आसानी से रहे, मालिश करते टाइम उसको कोई परेशानी ना हो। फिर आपको हाथों में तेल लगा लेना है। तेल लगाने के बाद आपको यहाँ से मालिश करनी है और यहाँ तक आप इस तरह से भी मालिश करेंगे, शोल्डर से भी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे की नेक और बैकबोन जल्दी मजबूत हो जाए तो आपको नेक से भी मालिश करनी है। नेक से शुरुआत करनी है इस तरह से, और जब आप इस तरह से मालिश करेंगे तो आपका बच्चा अपने नेक को उठाने की कोशिश करेगा और उससे उसकी अच्छी एक्सरसाइज भी होगी। आप नेक से लेके यहाँ तक आपको लगभग 8 से 10 बार मालिश करनी है। सुबह और शाम 2 बार आप इस तरह से मालिश जरूर करें, इससे आपके बच्चे की नेक और बैकबोन बहुत जल्दी मजबूत हो जाएगी। और आपका बच्चा जब 6 महीने का हो जाए, जैसे कि अब आपका बच्चा 6 महीने का है और वो थोड़ा थोड़ा बैठने लगा है, आप उसको बहुत ज़्यादा देर मत बिठा लिए, लेकिन जब मालिश करना हो तो आप उसको ज़रूर बिठा लिए। अगर वो एकदम से अभी नहीं बैठ पा रहा है तो आप किसी को थोड़ी देर के लिए पकड़ने के लिए कह दीजिए, जिससे आप उसकी मालिश अच्छे से बिठा के कर सकें। तो आपको इस तरह से मालिश करनी है।
और उसके बाद ये नेक इधर से, इधर से, फिर इधर से, फिर यहाँ से। एक हाथ से आप अपने बेबी को खुद से भी पकड़ सकती हैं, अगर कोई नहीं है तो एक हाथ से आप अपने बच्चे को पकड़ लें और एक हाथ से ही मालिश कर सकती हैं। पूरा पीछे का जो सिर वाला हिस्सा होता है वहां से लेते हुए आप पूरे यहाँ बैकबोन तक आइए। आप इसको 8 से 10 बार मालिश करिए और सुबह और शाम 2 टाइम तो आप कम से कम मालिश करिए इस तरह से। अगर आप बच्चे की गर्दन और पीठ की मसाज सही से करेंगी, वो अच्छे से मजबूत हो जाएगी, तो बच्चा जल्दी से जल्दी बैठना सीख जाता है खुद से ही। और उसके बाद एक वजह यह भी हो सकती है कि जब आप अपने बच्चे को बिठा रही हो तो बच्चे को आप जिस तरह से बिठा रही हो वो पोजीशन ना सही हो, क्योंकि आपको अपने बच्चे को जब बैठना सिखाना है 6 मंथ से, तो आप अपने बच्चे के चारों तरफ पिलो लगा दें और बीच में बच्चे को बिठाएं। और कुछ दिन तो बच्चा टेक लगा के, आप 2-4 दिन टेक लगा के बिठाएं और शुरुआत में कभी भी ये कोशिश ना करें कि बच्चे को बहुत ज़्यादा देर तक बिठाएं, उससे बच्चे की बैकबोन कमज़ोर हो सकती है। हो सकता है बच्चे को कूबड़ निकल आए, क्योंकि बच्चा थोड़ी देर बैठेगा आगे के साइड में झुक जाएगा तो पीछे से उसकी पीठ में कूबड़ जैसा निकल सकता है। तो ऐसा आपको नहीं करना है, थोड़ी देर बिठाना है। और जब आप अपने बच्चे को बिठा रही हो तो एक चीज़ का और ध्यान रखें कि जैसे 2-4 दिन आपने बिठाला, तो जब आप कुछ दिन बिठा लेंगे इस तरह से तो वो बैठना सीख जाएगा। 2-4 दिन आप बिठा लिए, फिर उसको थोड़ी देर के लिए बिल्कुल सहारा हटा लीजिए और उसके बाद बिठा लिए। लेकिन उस टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि आप बच्चे को जैसे पालथी मार के आप बिठा लिए और उसके बाद वो हाथ जो है उसका एकदम उसके दोनों पैरों पे रख दीजिए। तो इस तरह से करने से बच्चे का बैलेंस बराबर रहता है और बच्चा इधर उधर लुढ़कता नहीं है। अगर बच्चे का बैलेंस नहीं सही है, जब वो बैठना सीख रहा है तो वो लुढ़क जाएगा। तो एक ये ज़रूरी है कि आप बैलेंस बच्चे का सही रखें, बच्चे के सामने कोई टॉय वगैरह रख दें जिससे बच्चे एकदम बीच में देखें। अगर आप इधर उधर कोई टॉय रखेंगी तो बच्चा अगर कोशिश करेगा कि उसको उठा ले, उसको पकड़ने की कोशिश करेगा तो बच्चा लुढ़क जाएगा। लेकिन जब आप उसको एकदम सामने रखेंगी तो बच्चा आसानी से बैठ के खेलना भी सीख जाएगा। और एक बात का और भी ध्यान रखें, जब आप अपने बच्चे को बैठना सिखा रही हो उस टाइम आपका बच्चा लगभग 6 महीने का हो चुका हो, उससे पहले आपको बच्चे को नहीं बिठाना है कि बच्चे की रीढ़ की हड्डी बहुत मुलायम होती है और अगर आप बिठाना शुरू कर देंगे 4 या 5 महीने से ही और थोड़ी देर के लिए बिठाना इतनी दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर आप बार बार ऐसा करेंगे, दिन भर में कई बार आप ऐसा करें तो उससे बच्चे की रीढ़ की हड्डी मुड़ सकती है। इसलिए 6 महीने का जब बच्चा हो जाए तभी आपको बैठना सिखाना उसको शुरू करना है। हाँ, कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं तो वो उनकी रीढ़ की हड्डी मजबूत हो जाती है तो वो 5वें महीने से भी बैठना शुरू कर देते हैं, लेकिन फिर भी आपको ज़्यादा देर नहीं बिठाना है।